लेकिन ये कहानी आप सब जानते हैं। मुझे कई बार ऐसा लगता है कि ऐसी स्टोरी जो बहुत ज़्यादा सुनी और सुनाई गई है, उसको क्यों सुनाया जाए? और उसमें चूँकि हर चीज़ लोगों को पता है तो थोड़ा सा बोरिंग भी होती है, फैक्ट्स भी मालूम होता है। बट मुझे लगा कि नहीं, इसमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसकी वजह से इस कहानी को मुझे सुनाना चाहिए। मैं वही मुंबई ब्लास्ट की बात कर रहा हूँ, मार्च 1993 की। हिंदुस्तान पे शायद कहते हैं कि तो इतना बड़ा आतंकवादी हमला इससे पहले कभी हुआ नहीं था, जो 93 में हुआ था। और इस एक हमले ने बहुत कुछ बदल कर रख दिया था। बल्कि दुनिया में इस तरह का ये पहला इंसिडेंट था, जब करीब दो ढाई घंटे के अंदर एक के बाद एक करीब बारह धमाके हुए और इतने सारे लोगों की जान गई और इसकी पूरी प्लानिंग और क्यों की गई थी, साजिश, सब कुछ था। बट इस पूरी चीज़ में एक चीज़ और सामने आई थी कि पुलिस को एक मौका मिला था। इस 12 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे से ठीक तीन दिन पहले 9 मार्च 1993 को, अगर पुलिस एक शख्स की बात पर यकीन कर लेती और उसको सीरियसली ले लेती तो शायद 93 का ये सीरियल ब्लास्ट ना होता और इतने लोगों की जान नहीं गई होती। लेकिन पुलिस से एक बहुत बड़ी चूक हुई थी। वो कैसे हुई, कहाँ हुई, मैं कहानी के आगे बताऊंगा। थोड़ा सा मैं आपको शुरुआत का पहले बता देता हूँ, बहुत सारे लोगों को शायद डिटेल में नहीं मालूम हो। बारह जनवरी, बारह मार्च सॉरी 1993, फ्राइडे का दिन था ये, इसलिए एक फिल्म भी आई थी इस पर, ब्लैक फ्राइडे। अनुराग कश्यप ने डायरेक्ट किया था और एक जैदी हैं जो मुंबई के अच्छा लिखते हैं बहुत, उन्होंने ये पूरी किताब लिखी थी जिसके ऊपर ये फिल्म बनी थी। हालांकि शुरू में इस फिल्म को रिलीज़ होने का मौका ही नहीं मिला था। और इसमें वो जो अपने सीआईडी के इंस्पेक्टर अभिजीत हैं, उन्होंने भी इसमें रोल किया था। तो 12 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे का दिन था, फ्राइडे, दोपहर एक बजकर अट्ठाईस मिनट पहला धमाका होता है। और ये धमाका होता है मुंबई स्टॉक एक्सचेंज, जो कि जीजी भाई टावर्स के अंदर है, और वहाँ के ये अंडरग्राउंड पार्किंग में एक कार खड़ी थी, उस कार में धमाका होता है। ये पहला धमाका था 12 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे का। और इस धमाके में चौरासी, चौरासी लोगों की मौत होती है और 217 जो है वो इंजर्ड होते हैं। इसके बाद थोड़ा सा वक्त बीतता है, गैप आता है टाइम में। ये एक बजकर अट्ठाईस मिनट पर हुआ था। दो बजकर पंद्रह मिनट पर दूसरा धमाका होता है और इस बार धमाका हुआ कत्था बाज़ार है ये मुंबई में एक, वहाँ पे। यहाँ पे जो धमाका होता है उसमें एक स्कूटर पार्क था और उस स्कूटर में ब्लास्ट होता है। इस धमाके में पाँच लोग मारे जाते हैं और छः जो है वो इंजर्ड होते हैं। तो पहले मुंबई स्टॉक एक्सचेंज, उसके बाद अब कत्था बाज़ार। कंट्रोल रूम में फ़ोन घूमना शुरू हो जाता है, पुलिस को लगता है पता नहीं क्या, कुछ समझ ही में नहीं, इसलिए कि ये सारी चीज़ों के लिए मुंबई पुलिस भी बड़ी अनजान थी उस वक्त। तो अभी इन दो धमाकों के कॉल चल ही रहे थे कि पाँच मिनट, पाँच नहीं बल्कि पंद्रह मिनट के बाद ढाई बजे, दोपहर तीस, दो बजकर तीस मिनट पर शिवसेना भवन के पास एक लकी पेट्रोल पंप है, वहाँ पे तीसरा धमाका होता है। और इस धमाके में चार लोग मारे जाते हैं और करीब पचास लोग बुरी तरह से ज़ख्मी हो जाते हैं। इसके ठीक तीन मिनट के बाद दो बजकर तैंतीस मिनट पर एयर इंडिया बिल्डिंग में चौथा धमाका होता है। ये मैरीन ड्राइव के पास है एयर इंडिया बिल्डिंग, वहाँ पे इंडियन एक्सप्रेस का भी दफ्तर है। पहले, अभी से थोड़े दिन पहले तक हम लोगों का aajtak का भी दफ्तर मैरीन ड्राइव पे वहीं पे मंत्रालय के पीछे था। तो चौथा धमाका जो होता है वो एयर इंडिया के बिल्डिंग में होता है और यहाँ पे एक सफ़ेद रंग की एम्बेसडर कार खड़ी थी, उस कार में धमाका होता है। इस धमाके में बीस लोग मारे जाते हैं जबकि पचासी लोग इंजर्ड होते हैं बुरी तरीके से। इसके ठीक बारह मिनट के बाद दो बजकर पैंतालीस मिनट पर पांचवा धमाका होता है और ये होता है माहिम कॉजवे, ये मैरीन प्लाजा से बहुत दूर, वहाँ पे होता है। इसमें तीन लोग मारे जाते हैं और करीब छः लोग जख्मी होते हैं। अब तक पांच धमाके हो चुके थे, मुंबई पुलिस कंट्रोल रूम में खबर चल रही थी और ये हो चुका था कि ये कोई बड़ा हमला है, लेकिन कैसे, कौन, क्यों, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। लेकिन एक कॉमन चीज़ थी जो खबर आ रही थी कि कार में धमाका हुआ है, स्कूटर में धमाका हुआ है, मतलब और किसी चीज़ में नहीं हो रहा है। तो पुलिस अभी इन चीज़ों को संभल रही थी, फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ, तमाम लोग मौके पे पहुँच रहे थे। तभी दो बजकर पैंतालीस मिनट पर एक और कंट्रोल रूम में फ़ोन आता है और इस बार छठे धमाके की खबर थी। ये पासपोर्ट ऑफिस के पास, वर्ली में एक पासपोर्ट ऑफिस है, वहाँ पे ये धमाका हुआ था। आ, बल्कि पासपोर्ट ऑफिस के पास एक भीड़ भरा बाज़ार है, सेंचुरी बाज़ार, तो उस बाज़ार में ही ये धमाका हुआ। और इस बार जो धमाका हुआ था वो एक मेन होल में हुआ था। किसी ने मेन होल में बॉम्ब फिट किया था और बेस्ट की जो है एक डबल डेकर बस जैसी उस मेन होल के ढक्कन पे उसका पहिया पड़ा, अचानक धमाका होता है। इस धमाके में सबसे ज़्यादा लोग, अब तक जो इससे पहले चार हुए थे, एक सौ तेरह लोगों की मौत होती है और दो सौ सत्ताईस लोग इंजर्ड होते हैं, क्योंकि बस भी खचाखच भरी हुई थी और भीड़ मार्केट।
इस धमाके के फिर 20 मिनट तक कोई अगला धमाका नहीं होता, लेकिन इसके 20 मिनट के बाद तीन बजकर पाँच मिनट पर सातवें धमाके की खबर आती है। और ये धमाका जावेरी बाज़ार में हुआ था। जावेरी बाज़ार में इसके बाद भी अभी 2006-7 या उसमें भी धमाका हुआ था और मैंने उस पूरे इलाके को कवर किया था, देखा था। भीड़ भाड़ बहुत होती है। इस धमाके में भी एक स्कूटर का इस्तेमाल हुआ और जावेरी बाज़ार में चूँकि भीड़ बहुत होती है, सत्रह लोग मारे गए और सत्तावन लोग इसमें इंजर्ड हुए। ये तीन बजकर पाँच मिनट पर हुआ था सातवां धमाका। इसके ठीक पाँच मिनट के बाद तीन बजकर दस मिनट पर सीरॉक होटल बांद्रा, यहाँ पे आठवां धमाका होता है। हालांकि इस धमाके में किसी की जान नहीं गई, लेकिन इसमें होटल को बहुत नुकसान हुआ था। होटल के एक कैमरे में, कमरे में आरडीएक्स से भरा हुआ एक सूटकेस रखा हुआ था और उसमें यह धमाका हुआ था। तो ये पहला धमाका था, आठवां धमाका, जिसमें किसी की मौत नहीं हुई थी। लेकिन इस धमाके के ठीक तीन मिनट के बाद एक और धमाके की खबर आती है, नौवें धमाके की। और ये धमाका इस बार प्लाजा सिनेमा में हुआ था। इस धमाके में दस लोग मारे गए और सैंतीस घायल हुए। तो अब तक नौ धमाके हो चुके थे और एक को छोड़कर बाकी हर जगह जानी नुकसान, लोग बहुत बड़ी तादाद में घायल हो रहे थे। पुलिस को कुछ समझ में नहीं आ रहा था, जहां खबर मिलती वहीं फायर ब्रिगेड की गाड़ियां, एम्बुलेंस, पुलिस का दस्ता सब भाग रहे थे। तीन बजकर बीस मिनट पर फिर एक मनहूस खबर आती है दसवें धमाके की। और ये धमाका सेंट्रल होटल जुहू, सीरॉक होटल, उसके बाद ये दूसरा होटल जो उसको निशाना बनाया गया वो सेंट्रल बहुत फेमस होटल जुहू में, वहाँ पे ये धमाका हुआ। इस धमाके में जो इस्तेमाल किया गया था वो भी एक कार का इस्तेमाल किया गया जो कि सेंट्रल होटल के पार्किंग में खड़ी हुई थी। हालांकि यहाँ पे भी किसी की मौत नहीं हुई, लेकिन तीन लोग इसमें ज़ख्मी हो गए। तो सीरॉक होटल और सेंट्रल होटल, यहाँ पे दो जगह पे जो धमाका हुआ इसमें किसी की जान नहीं गई। और उसकी वजह यह थी कि जहाँ पे ये धमाका हुआ वहाँ पे उस वक्त कोई आसपास में था नहीं और इसीलिए जानी नुकसान नहीं हुआ। तो तीन बजकर बीस मिनट पर सेंट्रल होटल में होता है, इसके ठीक दस मिनट के बाद ग्यारहवें धमाके की खबर आती है और इस बार यह धमाका सहार एयरपोर्ट के नज़दीक हुआ। एयरपोर्ट के बाहर, और ये पहली बार था किसी ने हैंड ग्रेनेड से हमला किया और हैंड ग्रेनेड फेंक कर वो वहाँ से निकल भागा। इसमें भी कुछ इंजर्ड होते हैं लेकिन किसी की जान नहीं जाती। इसके ठीक दस मिनट के बाद तीन बजकर चालीस मिनट बारहवें धमाके की खबर आती है और ये धमाका सेंट्रल होटल मुंबई एयरपोर्ट के पास हुआ था। इस धमाके में भी दो लोग मारे जाते हैं और आठ लोग ज़ख्मी होते हैं।
तीन बजकर चालीस मिनट के बाद शुक्र है कि फिर किसी और धमाके की ऐसी कोई मनहूस खबर नहीं आती। और चूँकि अब तक पुलिस परेशान थी, एक जगह पहुँचती, दूसरे जगह की खबर, दूसरे जगह पहुँचती, तीसरे जगह की खबर तो पूरा मुंबई पुलिस का अमला और दस्ता एक तरह से सड़क पर उतर आया था। और एक के बाद एक करते करते तीन बजकर चालीस मिनट पर आकर जब बारहवां धमाका होता है, उसके बाद ये सिलसिला थमता है। दो घंटे और बारह मिनट टोटल जो पहला धमाका हुआ था, एक बजकर अट्ठाईस मिनट और आखिरी यानी बारहवां धमाका हुआ तीन बजकर चालीस मिनट। तो दो घंटे और बारह मिनट के अंदर मुंबई में बारह धमाके हुए। और इन बारह धमाकों में जब बाद में गिनती की गई लाशों की तो 257 दो सौ सत्तावन लोगों की मौत हुई 700 लोग इंजर्ड थे और करोड़ों की प्रॉपर्टी जो है वो बर्बाद हो गई। देश और दुनिया में बल्कि सीरियल ब्लास्ट की इससे खौफनाक तस्वीर इससे पहले नहीं देखी गई अलग अलग हिस्सों में। मुंबई पुलिस क्या हमारे देश की किसी भी पुलिस के लिए एक अजीब सी चीज़ थी। ऐसा कभी एक्सपीरियंस पहले था नहीं, ऐसा सोचा नहीं था कि ऐसा हो सकता है। लेकिन अब तक ये खबर अब हर तरफ फैलनी शुरू हो गई। हालाँकि 93 में जब ये ये जो सीरियल ब्लास्ट हुआ था, तब ज़्यादातर हम लोग न्यूज़पेपर या फिर दूरदर्शन, एआईआर यानी ऑल इंडिया रेडियो, इन्हीं चीज़ों पे रहते थे और प्राइवेट चैनल के नाम पे बस एक दो चैनल हुआ करते थे। तो ये खबर उस तरीके से सामने नहीं आई, लेकिन ये कि जहाँ जहाँ पहुँचनी थी वहाँ वहाँ तक पहुँची और मुंबई के धमाके से दिल्ली भी फिर फ़ौरन सकते में सन और दिल्ली में हाई लेवल फिर मीटिंग हुई, फ़ौरन मुंबई को जो भी हेल्प हो सकी वो देने की बात हुई। लेकिन अभी तक किसी आतंकवादी संगठन ने या किसी और ने कोई क्लेम नहीं किया था कि ये धमाका हम हमने किया है। तो ये भी समझ में नहीं आता ये हो क्यों रहा, सब कुछ अंधेरे में था। मतलब बिल्कुल अजीब सी पैनिक सिचुएशन था कि कैसे हो रहा, क्या हो रहा है। और शाम होने के बाद भी ये दहशत और डर थी कि मालूम नहीं अभी बारह है कि इसके बाद तेरह, चौदह, पंद्रह कब रुकेगा। लेकिन जैसे जैसे थोड़ा वक्त बीता, उसके बाद धमाका नहीं हुआ, तो फिर शुक्र हुआ कि चलो अब कम से कम ये सिलसिला थमा। अब ये सिलसिला थमा, इसके बाद जाहिर सी बात है पहले घायलों को, इन सारी चीज़ों को देखा गया। उसके बाद रात भर दिल्ली से हाई लेवल टीम पहुंची हमारे सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स की और सब कुछ मुंबई के साथ पुलिस के साथ बातचीत हुई और फिर एक डिसाइड किया गया कि इस पूरे मामले की जांच के लिए हाई लेवल टीम बनाई जाएगी और ऐसी तीन टीमें हाई लेवल बनाने का फैसला किया गया। इनमें से एक टीम का जिम्मा दिया गया डीसीपी राकेश मारिया उस वक्त थे, बाद में ये मुंबई पुलिस के कमिश्नर भी बने।
राकेश मारिया के अंडरवर्ल्ड और इन सारी चीज़ों में पकड़, इन्वेस्टिगेशन बड़ी अच्छी। तो तीन टीमें जो हाई लेवल बनाई गई, उसमें एक राकेश मारिया उस वक्त डीसीपी थे। दूसरी टीम की ज़िम्मेदारी जो दी गई वो अरूप पटनायक को दी गई, ये भी इन चीज़ों के एक्सपर्ट। और तीसरी टीम जिनके अंडर में बनाई गई वो उस वक्त जब ये सीरियल ब्लास्ट हुआ था तब मुंबई के खुद पुलिस कमिश्नर थे ए एस सामरा साहब। तो राकेश मारिया, अरूप पटनायक और ए एस सामरा, इन तीनों की अगुवाई में तीन अलग अलग टीमें इस पूरे मुंबई हमले की जांच के लिए बनाई गई और उनको ये काम दिया गया कि आप तफ्तीश करें और पता करें ये है क्या, क्योंकि अभी तक किसी ने क्लेम नहीं किया, कुछ पता नहीं। जो शुरुआती तफ्तीश हुई और जितने आई विटनेस थे चश्मदीद से, उनसे इन बारह के बारह जगहों की जब रिपोर्ट ली गई तो एक ही चीज़ बस रात होते होते सामने आई, और वो ये कि जितने भी ब्लास्ट हुए हैं उनमें से एक या दो जगह को छोड़ के जहाँ पे हैंड ग्रेनेड का इस्तेमाल हुआ था, बाकी हर जगह कार और स्कूटर का इस्तेमाल किया गया धमाका करने के लिए। इसके अलावा कोई जानकारी नहीं और कौन लोग हैं ये भी कुछ पता नहीं। अब ये सारे धमाके हो चुके, पुलिस अपनी जांच में लगी हुई है, कुछ सामने आ नहीं रहा है। बारह मार्च के बाद तेरह मार्च इन्हीं चीज़ों में गुजर जाता, सिर्फ यही एक क्लू है कि स्कूटर और कार इस्तेमाल किया गया। दो दिन बाद अड़तालीस घंटे बाद चौदह मार्च उन्नीस सौ तिरानवे का दिन आता है। दोपहर करीब डेढ़ बजे मुंबई पुलिस कंट्रोल रूम को दादर इलाके से एक लावारिस स्कूटर की खबर मिलती है कि चूँकि ये सब कुछ हो गया और जिस तरीके से स्कूटर और कार की खबर थी कि उन्हीं में सारे ब्लास्ट और विस्फोटक रखे थे, तो पूरे मुंबई में जितने लोग थे बाकायदा वहाँ पे पुलिस के ज़रिए ये ऐलान भी कराया गया कि कोई भी ऐसी लावारिस गाड़ी और वो देखें तो उसको न छुएँ ना उसके नज़दीक जाएँ। तो ये लोगों तक ये बात पहुँच गई थी और इसी बात का असर था कि दो दिन बाद अड़तालीस घंटे बाद चौदह मार्च उन्नीस सौ तिरानवे को डेढ़ बजे मुंबई पुलिस कंट्रोल रूम को खबर मिलती है कि दादर इलाके में एक स्कूटर लावारिस खड़ी है। बम निरोधक दस्ते के साथ फ़ौरन वहाँ पे टीम पहुँचती है, स्कूटर की जांच की जाती है। जब स्कूटर की जांच की जाती है तो पता चलता है कि उस स्कूटर की डिक्की में और बाकी जगहों पे पंद्रह किलो आरडीएक्स रखा हुआ है। इसके बाद ये अंदाज़ा लगा जाता है कि इस स्कूटर का भी इस्तेमाल बारह मार्च के लिए होना था, पंद्रह किलो आरडीएक्स के साथ। सोचिए अगर धमाका होता तो क्या होता, लेकिन किसी वजह से इसमें धमाका नहीं हुआ और इसलिए ये स्कूटर वहाँ पे खड़ा रहा, लेकिन इसमें ब्लास्ट नहीं हुआ। बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड ने इसको जो है बॉम्ब को फिर डिफ्यूज़ कर दिया। डेढ़ बजे अभी ये सारी चीज़ें स्कूटर की खबर ही थी कि उसके थोड़ी देर के बाद फिर पुलिस कंट्रोल रूम को एक खबर मिलती है कि वर्ली इलाके में एक मारुति वैन लावारिस खड़ी है। पहले स्कूटर, लेकिन ये जो स्कूटर ये दादर इलाके में और वैन की खबर मिलती है वर्ली इलाके से।
पुलिस की टीम फ़ौरन वहाँ पहुँचती है, लावारिस जो मारुति वैन खड़ी थी। इसके बाद बम निरोधक दस्ता उसकी तलाशी लेता है, चेक करता है। उस मारुति वैन से पुलिस को बहुत बड़ी तादाद में हैंड ग्रेनेड, ए के सैंतालीस राइफल मिलते हैं और उसमें लेकिन विस्फोटक नहीं था। इसके बाद जब इस कार के रजिस्ट्रेशन नंबर की जांच की जाती है तो पता चलता है कि ये कार जो है माहिम इलाके में एक दरगाह रोड पर अल हुसैनी बिल्डिंग है, माहिम इलाके में अल हुसैनी बिल्डिंग। उस बिल्डिंग में रहने वाली रुबीना सुलेमान के नाम पे ये मारुति वैन रजिस्टर्ड है। पुलिस को लगता है कि शायद उसे पहली कामयाबी मिली, क्योंकि एक तो मारुति वैन में सारे हथियार बरामद होना और ये सारी चीज़ें, लेकिन फिर पुलिस को ये भी लगा कि हो सकता है गाड़ी चोरी की हो, पता नहीं, तो उससे इस रजिस्ट्रेशन नंबर तक पहुंच के भी कोई फ़ायदा ना हो। लेकिन खैर, चूँकि क्लू मिला था, एक तो स्कूटर और दूसरा ये मारुति वैन। तो जब मारुति वैन के रजिस्ट्रेशन नंबर से पहली बार जब एड्रेस का पता चलता है, अच्छा उस स्कूटर के नंबर प्लेट नहीं थे तो इसलिए उसका रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं पता चल रहा था, लेकिन मारुति वैन का रजिस्ट्रेशन नंबर था। और उस रजिस्ट्रेशन नंबर के बाद जब अल हुसैनी बिल्डिंग में फ़ौरन पुलिस की एक टीम जाती है और पता करती है यहाँ कौन रहता है, तो पता चलता है कि एक स्मगलर के नाम पे भी फेमस था, tigermeman. ये अल हुसैनी बिल्डिंग में उसकी फैमिली रहती है। और ये जो रुबीना सुलेमान है, जिसके नाम पे ये मारुति वैन रजिस्टर्ड है, ये tigermeman के बड़े भाई जो है सुलेमान मेमन, उसकी वाइफ। तो फ़ौरन पुलिस की टीम अल हुसैनी बिल्डिंग पहुंचती है, लेकिन वहाँ पहुंचने के बाद देखती है कि अल हुसैनी बिल्डिंग में ही ताला लगा हुआ है और वहाँ कोई है नहीं। पड़ोसियों से पूछताछ किया जाता है तो पता चलता है कि पूरी फैमिली जो है वो 12 मार्च जिस दिन ये ब्लास्ट हुआ उसी दिन सुबह सुबह करीब 4 बजे ही घर से पूरी फैमिली निकल गई थी और उन्होंने ये कहा था कि वो किसी काम से दुबई जा रहे हैं। तो पूरे फैमिली का एक साथ, मतलब फैमिली के एक दो लोग जाएं तो ठीक है, एक साथ घर छोड़ना, मुंबई छोड़ना, पुलिस को थोड़ा और शक जो है उनका यकीन में बदलने लगता है। एक तो गाड़ी का रजिस्ट्रेशन नंबर, ऊपर से मेमन फैमिली का अचानक दुबई जाना सेम ब्लास्ट के दिन। तो जब ये चीज़ें पता चलती है तो फिर पुलिस फैसला करती है कि इस घर के दरवाजे के ताले को तोड़ेंगे और अंदर तलाशी लेंगे, क्योंकि और कोई था नहीं, किसी से पूछ सकते नहीं थे। अंदर जाते हैं, पुलिस की टीम सारी तलाशी लेती है। तलाशी के दौरान उन्हें और तो कुछ नहीं मिलता, घर के ज़रूरी सामान के अलावा कुछ चाबियां मिलती हैं। उनमें से एक चाबी एक स्कूटर की चाबी थी।
तो जैसे ही वो चाबी मिलती है तो उस वक्त राकेश मारिया जो थे वो ट्रैफिक में थे, डीसीपी ट्रैफिक हुआ करते थे। तो वो चाबी देखी और उसके बाद उन्हें अचानक याद आया कि दादर में एक लावारिस स्कूटर बरामद हुई थी जिसमें पंद्रह किलो आरडीएक्स था। उन्होंने अपनी टीम के एक पुलिस वाले को बुलाया और कहा कि ये चाबी लो और जाकर दादर पुलिस स्टेशन में वो लावारिस स्कूटर जो कि वहीं जब्त खड़ी हुई थी, तो उन्होंने कहा जाकर चेक करो कि ये चाबी उस स्कूटर में लगता है कि नहीं। पुलिस वाला फ़ौरन चाबी लेके दादर पहुंचता है, दादर जाकर उस स्कूटर में चाबी लगाता है, चाबी लगाता है, चाबी घूम जाती है, स्कूटर स्टार्ट हो जाता है। जैसी ये चीज़ होती है इसके बाद यकीन हो जाता है कि इस पूरे धमाके का इस अल हुसैनी बिल्डिंग से कोई ना कोई रिश्ता ज़रूर है। अब चूँकि वैन रजिस्ट्रेशन नंबर अल हुसैनी का और चाबी लग जाना स्कूटर के साथ, तो दो दिन के बाद mumbaiblast के पहली बार ये एक बहुत बड़ी कामयाबी थी जिससे करीब जा रही थी मुंबई पुलिस अपनी इन्वेस्टिगेशन के सही रास्ते पर। अब ये जब सारी चीज़ें होती हैं तो कहते हैं कि चलो टीम तो भाग गई, लेकिन इसके बाकी जो लोग हैं जान पहचान के रिश्ते, चूँकि इनका काम वाम भी था, तो कोई ना कोई तो होगा जो इनके बारे में आप सच बताए। तो ढूंढते ढूंढते पुलिस मेमन फैमिली के, खासतौर पर tigermeman का एक मैनेजर हुआ करता था असगर मुकादम। तो असगर मुकादम का पता लगता है पड़ोसियों और इनके ज़रिए पुलिस असगर मुकादम तक पहुंचती है, असगर मुकादम को उठाती है और फिर उससे पूछताछ शुरू करती है। तो असगर मुकादम यह बयान देता है कि tigermeman जो है उसने उससे ये कहा था, ग्यारह मार्च को उसकी बात हुई थी कि वो अपनी फैमिली के साथ किसी काम से दुबई जा रहा है, तो वो उनकी पूरी फैमिली के जो है टिकट और बोर्डिंग पास ये लेकर और जो कागजात हैं वो एयरपोर्ट पर मिले सुबह बारह मार्च की सुबह। तो मुकादम का कहना था कि बारह मार्च की सुबह करीब चार बजे वो एयरपोर्ट गया और उनको उसने सारे टिकट विकट पकड़ा दिए थे और इसके बाद वो चले गए और उसने ये कहा था कि पीछे में घर का ध्यान रखना। तो एयरपोर्ट पे उनको रवाना करने के बाद असगर मुकादम वापस अल हुसैनी बिल्डिंग आता है। जब वो कहता है कि अल हुसैनी बिल्डिंग में पहुंचा तो उसने देखा कि वहाँ पे tigermeman के घर पे उसके गैराज में javedchikna नाम का एक शख्स, या अंडरवर्ल्ड का है, और उसके कई साथी कुछ और लोग थे। वो उस पार्किंग में tigermeman के कई कार और स्कूटर वहाँ पे पार्क थी और उन गाड़ियों में और स्कूटर में वो लोग कोई काली चिपचिपी सी चीज़, उस वक्त उसने बताया था जो बयान है उसके, काली चिपचिपी सी चीज़ भर रहे थे सारे कार में और स्कूटर में, और साथ में एल्युमिनियम की पेंसिल जैसी कोई चीज़ थी, वो छर्रे और बाकी चीज़ें होती हैं, तो काली जो चिपचिपी होती है, आरडीएक्स एक्चुअली उसको कई साबुन भी बोलते हैं, काला साबुन। वो जब आरडीएक्स रॉ होता है तो उसी तरह से दिखता है, तो साबुन के जैसा काला साबुन।
तो बोला कि उसने देखा और उसके बाद थोड़ी देर के बाद देखा कि उन्हीं में से सारे लोग एक एक करके वो कार और स्कूटर वहाँ से लेके चले गए और फिर उसके बाद वो भी वहाँ से निकल गया। ये असगर मुकादम का कहना है। उसके बाद वो घर पहुँचता है। दोपहर के बाद अचानक उसे फिर मुंबई में धमाकों की खबर आती है, लेकिन तब तक उसे पता नहीं था कि ये धमाके उन्हीं स्कूटर और कार में से थे जो tigermeman के घर से सुबह उसने लोगों को भरते हुए सामान देखा था और जो लेकर गए थे। अब ये सारी चीज़ें, स्कूटर और कार की बरामदगी, असगर मुकादम का बयान, पूरी फैमिली का एक साथ भाग जाना, साफ साफ इशारा कर रहा था कि इसमें मेमन फैमिली और tigermeman का हाथ है। लेकिन पुलिस को ये समझ में नहीं आ रहा था कि tigermeman एक एक मतलब छोटा मोटा एक तस्कर टाइप, स्मगलर टाइप, वो इतना बड़ा साजिश, इतनी बड़ी चीज़ें, इतना बड़ा धमाका कैसे करे और क्यों कर रहा है और क्यों किया उसने, इस सवाल का जवाब नहीं था और अभी तक कोई क्लेम नहीं कर रहा और कुछ मिल नहीं रहा है। तो पुलिस असगर मुकादम के बयान के बाद एक एक कर tigermeman उससे जुड़े हुए लोगों को पूछताछ करने लगी, उठाने लगी। धीरे धीरे वक्त भी बीत रहा है, करीब बारह तेरह दिन गुजर गए। तेईस मार्च उन्नीस सौ तिरानवे को कई जगह पे छापा मारने के बाद पुलिस को अचानक जावेरी बाजार की एक इमारत जो इमामी मंजिल के नाम से मशहूर है, वो इमारत बंद थी, उस पर भी वहाँ की सीढ़ियों पर कुछ सूटकेस मिले और ये एक मुखबिर की खबर पे मिले जावेरी बाजार में। तो पुलिस की टीम वहाँ पहुँचती है, उस सूटकेस को जब खोलती है तो उसके अंदर से छप्पन राइफल और करीब 200 हैंड ग्रेनेड मिलते हैं। और इसका पता कहीं ना कहीं असगर मुकादम ने जो बाकी ठिकानों के बारे में बताया था कि tigermeman का कहाँ कहाँ है, तो इमामी मंजिल के बारे में भी एक उसने जिक्र किया था। तो जहाँ जहाँ वो बता रहा था पुलिस की टीम वहाँ वहाँ जा रही थी। तो वहाँ से इस सूटकेस में 200 हैंड ग्रेनेड और छप्पन एक छप्पन राइफल सूटकेस में मिली। और इसी के साथ एक याकूब नाम का शख्स भी पकड़ाता है, पुलिस उसको भी पकड़ती है। इसके बाद तीन दिन और गुजर जाता है, 26 मार्च का की तारीख आ जाती है। 26 मार्च को फिर याकूब की निशानदेही पर पुलिस जो है मुंब्रा के मोबीन नगर इलाके में एक घर पर दबिश डालती है और उस घर से पुलिस को आरडीएक्स से भरे हुए 32 बैग मिलते हैं, 32, जिसका वजन करीब 1032 किलो था और 574 किलो जिलेटिन था। जब ये पुलिस ने बरामद किया तो हिंदुस्तान में आरडीएक्स की पकड़ी जाने वाली उस दिन की सबसे बड़ी खेप थी। उससे पहले 1032 किलो वजन का आरडीएक्स हिंदुस्तान में न किसी एजेंसी ने देखी थी, न किसी ने पकड़ा था। लेकिन ये अभी शुरुआत थी, क्योंकि इसके ठीक चार से पाँच दिन के बाद 2 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को पनवेल थाने में एक सिपाही से खबर मिली, उसने किसी से कुछ बात करते हुए सुना था इस धमाके के बाद।
कि कहीं आरडीएक्स और है। तो नागला गांव के पास समंदर के अंदर पानी में 28 बोरे पुलिस को और मिलते हैं जो जिलेटिन से भरे हुए थे, और इसके अलावा 28 बोरे आरडीएक्स से भरे हुए और 20 बोरे जिलेटिन से भरे हुए। जब पुलिस इन बोरों की फिर वज़न करती है और आरडीएक्स की, तो इसका वज़न निकलता है 2380 किलो आरडीएक्स, इससे पहले 1032 किलो। मतलब कायदे से एक्सपर्ट के हिसाब से चलें तो ये जितनी बड़ी तादाद में ये आरडीएक्स बरामद हुई थी, पता नहीं मुंबई के कितने हिस्से बचते या ना बचते अगर ये ब्लास्ट होता तो। तो इस बरामदगी से यह एहसास होता है कि धमाके की साजिश कितनी बड़ी थी, और शायद जो मुंबई में उस दिन 12 धमाके हुए और जो नहीं हुए, जो नहीं हुए वो उससे ज़्यादा भयानक थे। अगर वो होते तो क्या होता। ये खुद पुलिस वालों के पैरों तले से ज़मीन खिसक गई थी जब इतनी मात्रा में आरडीएक्स की बरामदगी हो रही थी, और शुक्र यही था कि ये सब ब्लास्ट नहीं हुआ। अब ये सारी चीज़ें चल रही थी, tigermeman के लोगों को भी एक एक करके एक दूसरे से कड़ियाँ जोड़ते हुए जो मिल रहे थे पूछा जा रहा था। अब करीब करीब एक महीना पूरा होने वाला था, तभी ग्यारह अप्रैल उन्नीस सौ तिरासी को पुलिस ने एक बिल्डर हैं इब्राहिम चौहान, एक मुखबिर की सूचना पे इब्राहिम चौहान को पकड़ा, इस बिल्डर को, और इससे पूछताछ की, क्योंकि इसका कई जगहों पे नाम आ रहा था कि ये इन पूरे धमाकों के बारे में बहुत कुछ जानता है। तो पहली बार जो सबसे बड़ी कामयाबी मिली अभी तक के धमाके में, एक महीना लगभग होने वाला था, बारह मार्च को धमाका हुआ था और ग्यारह अप्रैल आ गया था। तो इब्राहिम चौहान को जब पुलिस उठाती है तो पहली बार पुलिस के सामने जो नाम आते हैं धमाके के लिए और जो सवाल का जवाब मिलता है कि tigermeman जैसा स्मगलर इतनी बड़ी साजिश कैसे रच सकता है, क्यों रचेगा, किस उसने ऐसा किया क्यों। तो इब्राहिम चौहान जब मुंह खोलता है तब जवाब मिलता है कि इस सीरियल ब्लास्ट के पीछे tigermeman ज़रूर है, लेकिन tigermeman के साथ जो है वो अंडरवर्ल्ड डॉन Dawood_Ibrahim है, उसका भाई अनीस इब्राहिम है, अबू सलेम है। वो एक एक कर सबका नाम बताता जाता है और इसी नाम की कड़ी में बताते बताते वो sunjaydutt का भी नाम लेता है। इब्राहिम चौहान पहला शख्स था जिसने sunjaydutt का नाम लिया था। ये एक बिल्डर था मुंबई का, और साथ में वो बताता है कि उस वक्त बॉलीवुड के दो फिल्म प्रोड्यूसर, एक समीर हिंगोरा और दूसरा हनीफ कड़ावाला। हनीफ कड़ावाला आपको याद होगा, जब भी sunjaydutt जेल से बाहर आते पेरोल पे या जब अंदर गए तो sunjaydutt के साथ हमेशा जो है वो हनीफ कड़ावाला ही बड़ा गहरा दोस्ती भी सुना है।
तो ये इब्राहिम चौहान ने ही नाम बताया दाऊद का, अनीस का और साथ में इन दो प्रोड्यूसर्स का, समीर हिंगोरा और हनीफ कड़ावाला का। और उसने बताया कि इन दोनों ने ही पहली बार sunjaydutt के बारे में जिक्र किया था और उस वक्त sunjaydutt को कुछ खतरा था और sunjaydutt ने अनीस इब्राहिम को फ़ोन किया। अनीस इब्राहिम से उन्होंने कुछ चीज़ें मांगी तो इब्राहिम चौहान ने कहा कि उसे इस बात की जानकारी है कि अनीस इब्राहिम ने यह कहा था अबू सलेम को कि sunjaydutt के घर गिटार और टेनिस बॉल पहुंचाना है। गिटार मतलब ए के छप्पन राइफल और टेनिस बॉल मतलब हथगोले, हैंड ग्रेनेड, ये कोड वर्ड था। तो अनीस इब्राहिम के कहने पे अबू सलेम नौ ए के छप्पन राइफल और अस्सी हैंड ग्रेनेड लेकर sunjaydutt के घर पहुंचता है, जहां मैंने बताया फिर sunjaydutt को पहली बार वो किसी बड़े फिल्म स्टार को अपने आमने सामने देखता है, मिलता है, हाथ मिलाता है, गले तीन तीन बार गले लगता है। लेकिन sunjaydutt इतनी बड़ी मात्रा में ये हथियार देखकर घबरा जाता है और उसके बाद सिर्फ एक ए के छप्पन राइफल अपने पास रखता है और उसके बाद बाकी चीज़ें अबू सालेम को कहता है कि भैया वापस ले जाओ। तो वो सारी चीज़ें अबू सालेम वापस ले जाता है और सिर्फ एक ए के छप्पन sunjaydutt अपने पास, और उसी एक ए के छप्पन राइफल रखने के लिए सज़ा भी काटी। तो पहली बार इब्राहिम चौहान के खुलासे के बाद पता चलता है मुंबई पुलिस को कि इसके पीछे अंडरवर्ल्ड डॉन Dawood_Ibrahim का हाथ है। tigermeman शामिल ज़रूर है लेकिन Dawood_Ibrahim है और Dawood_Ibrahim है तो उसके पीछे पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई भी है, क्योंकि इतनी बड़ी बड़े पैमाने पे प्लानिंग साजिश ये अकेले इन लोगों के बलबूते की बात नहीं थी। और इसी इब्राहिम चौहान के खुलासे के बाद इसने ग्यारह अप्रैल को जो खुलासा किया था, जिस दिन ये खुलासा किया था तब sunjaydutt इंडिया से बाहर शूटिंग पर थे। उन्नीस अप्रैल को sunjaydutt लौटते हैं शाम के वक्त मुंबई में और उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को मुंबई एयरपोर्ट पर लैंड करते ही मुंबई पुलिस sunjaydutt को गिरफ्तार कर लेती है। तो sunjaydutt की गिरफ्तारी <coughs> mumbaiblast के एक महीना और तीन दिन के बाद, एक महीना और छः दिन के बाद गिरफ्तार होते हैं sunjaydutt. उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को sunjaydutt की गिरफ्तारी हुई। अब और खुलासा जब होता है तो बाईस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को इसके बाद मुंबई पुलिस की टीम जो है बहुत कस्टम अधिकारी और अपने पुलिस वालों पर भी गाज गिराती है। एक बहुत बड़े कस्टम अफसर थे एस एन सिंह, पुलिस उनको गिरफ्तार करती है। इल्ज़ाम ये था कि मुंबई के समंदर से डॉक से जो आरडीएक्स लाया गया उसको लाने में Dcompany की इन्होंने मदद की, पैसे लिए और इन्हें पता था कि इसमें क्या है, उसके बावजूद रोका नहीं। और मुंबई पुलिस के जो अंदर में बहुत सारे अपने पुलिस वाले थे जो Dcompany के पैसे पे पलते थे, उनको भी गिरफ्तार किया गया।
इसके बाद इधर जांच चल रही है, तभी 10 मई उन्नीस सौ तिरानवे की तारीख आती है। mumbaiblast का ये उनसठवां दिन था और इस दिन पुलिस को एक और बड़ी कामयाबी लगती है। इस धमाकों में शामिल एक शख्स जिसका नाम बादशाह खान था, उसको पुलिस रामपुर यूपी से गिरफ्तार करके मुंबई लाती है। और जब वो मुंबई लाया जाता है तो बादशाह खान उनमें से था जो इस पूरी साजिश में शामिल था। अब उसके की मुंह से जो कहानी सुननी थी वो मतलब सीधे लाइव थी, सब कुछ वैसा था। तो ये इसलिए बादशाह खान की गिरफ्तारी मुंबई के लिए एक बहुत, पुलिस के लिए बहुत बड़ी कामयाबी थी। और अब बादशाह खान से पुलिस पूछताछ करती है। इसके बाद बादशाह खान कहानी सुनाता है। बादशाह खान की कहानी ये थी कि इस 12 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे की पूरी साजिश tigermeman ने रची थी और उसका साथ दिया था Dawood_Ibrahim ने और उसके भाई अनीस इब्राहिम ने। जो बादशाह खान का बयान है उसके हिसाब से tigermeman और उसके जो साथी हैं javedchikna, anvarthima, इम्तियाज़ और याकूब, इन लोगों को जिहाद के नाम पर पहले अपने साथ मिलाया और फिर कहा कि लड़कों को तैयार करो और टीम बनाओ। इन लोगों ने लड़कों को तैयार किया। टोटल 19 लड़के चुने गए। 19 लड़कों को चुनने के बाद उन्हें बम बनाने, बम रखने, हथियार चलाने की ट्रेनिंग देने के लिए दुबई के रास्ते पाकिस्तान भेजा गया। अब जब वो उसने बयान देना शुरू किया, बाकी लोगों को बताया, तो उसी की निशानदेही पर फिर बाद में एक टीम वडोदरा जाती है मुंबई की, और वहाँ के तुलसी होटल के कमरा नंबर 204 में तीन और आरोपी जो थे, जो बॉम्ब रखने वाले थे, वो गिरफ्तार होते हैं, जिनमें एक मोहम्मद सईद, एक उस्मान खान और एक रईस। इन तीनों को गिरफ्तार करके लाया जाता है। तो अब बादशाह खान के साथ साथ और भी पुख्ता सबूत, अब ये लोग भी कहानी बताते हैं पूरी प्लानिंग की। और ये तीनों वो थे जो पाकिस्तान बाकायदा ट्रेनिंग लेने के लिए गए थे tigermeman के कहने पर। इनके बाद इनके और साथियों जब ये नाम बताते हैं, पता बताते हैं, तो फिर उनकी भी गिरफ्तारी होती है। और इस तरह से गिरफ्तारी का सिलसिला चल पड़ता है। एक को पकड़ते हैं वो दूसरे के बारे में बताता है, दूसरे को पकड़ते हैं वो तीसरे के बारे में बताता है। और जब इन सारे लगभग जो मेन मेन कल्प्रिट थे उनको पकड़ लिया गया, जो बॉम्ब रखने वालों में शामिल थे स्कूटर और कार में, तो उनसे पूछताछ के बाद जो पहली बार पता चलता है मुंबई पुलिस को कि ये इतनी बड़ी तबाही क्यों, एक, एक तस्कर, एक स्मगलर, वो ऐसी आतंकवादी हरकत क्यों, तो पता चला कि 12 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे दरअसल 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे का बदला था। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को अयोध्या में जब बाबरी मस्जिद गिराई गई, उसके बाद दंगा हुआ था और वो दंगा देश के कई जगहों पे हुआ और वही दंगा मुंबई में भी हुआ था और उस दंगे में देश भर में बहुत सारे लोग मारे गए थे। इस दंगे में tigermeman का ऑफिस कहते हैं कि जला दिया गया था और इस बात से वो इतना ज़्यादा गुस्से में आ गया था कि उसने कहा था कि इसका बदला लेंगे। लेकिन उसके अकेले के बलबूते की बात नहीं थी, लेकिन वो था कि कुछ करना है। एक कहानी इसमें यही है कि इसके बाद इसी अच्छा ये जब कुछ हुआ, जब दंगा वंगा, तब तक उससे पहले दाऊद अपना सब कुछ समेट कर ऑलरेडी दुबई जा चुका था और दुबई से ही ऑपरेट कर रहा था Dawood_Ibrahim, मुंबई में नहीं था। तो अब ये था कि ये सारी चीज़ें करनी है दंगे के बाद जो tigermeman के साथ हुआ, लेकिन tigermeman को चाहिए था कि कोई उसकी हेल्प करे। इसी दौरान कहते हैं कि दिसंबर उन्नीस सौ बानवे में ही दुबई में Dawood_Ibrahim के पास एक पार्सल आता है। इसका कई जगह पे कई जगह पे जिक्र है और बाकायदा जो मुंबई पुलिस की कहानी है उसमें भी इसका जिक्र है और मुंबई पुलिस इस चीज़ को मना नहीं करती। तो वो कहती है कि दुबई में दाऊद के घर पे एक पार्सल आया और उस पार्सल में कुछ चूड़ियाँ थीं और एक लेटर था और वो किसी महिला ने लिखी थी और ये कहा था कि तुम हमारे साथ यहाँ जुल्म हो रहा है और तुम वहाँ या तो कुछ मदद करो या ये चूड़ी पहनकर बैठ जाओ। ये एक कहीं से कहानी आती है, लेकिन ये कितना सच है कितना झूठ है ये मैं नहीं कह सकता। लेकिन tigermeman को लगा कि Dawood_Ibrahim मदद कर सकता है और Dawood_Ibrahim तब तक दुबई में जाकर सेटल था और उसे लगा कि पैसे और बाकी प्लानिंग के मदद पे भी वो कर सकता है। तो इसके बाद tigermeman दुबई जाता है और दुबई के एक होटल में अनीस इब्राहिम से पहले उसकी मुलाकात होती है। अनीस इब्राहिम के साथ मुलाकात में फिर मोहम्मद दौसा, तौफ तौफीक जलियावाला, शेख अहमद, हाजी उमर मुस्तफ़ा, सैयद आरिफ, ये सब मिलकर मुंबई की पहली राउंड में एक प्लानिंग करते हैं कि ऐसे ऐसे धमाका करना है। इसके बाद दुबई से वो लौटने के बाद जब उसे लगता है कि ये सारी चीज़ें होंगी, फिर वो 19 लड़कों को तैयार करता है। तीन खेप में ये उन लड़कों को दुबई के रास्ते पाकिस्तान भेजता है। पहली खेप 11 फरवरी उन्नीस सौ तिरानवे को tigermeman जो है यहाँ से सात लोगों को दुबई से पाकिस्तान भेजता है ट्रेनिंग लेने के लिए। वो सात लोग जो थे उसमें javedchikna, बादशाह खान, परवेज़ कोलावाला, सलीम पसोपकर, सलीम बाजारवाला, फारूक पावले और ज़कीर। ये लोग तेरह फरवरी उन्नीस सौ तिरानवे को पाकिस्तान पहुंचते हैं ट्रेनिंग लेने के लिए। दूसरी खेप पंद्रह फरवरी उन्नीस सौ तिरानवे को भेजता है। इस खेप में तीन लोग थे, एक फिरोज़ अमानी मलिक, न्याज अहमद और नसीन बारमेर। ये भी दुबई के रास्ते वहाँ पहुँचते हैं सत्रह फरवरी को। पहली खेप तेरह फरवरी को पहुंची, दूसरी खेप सत्रह फरवरी को। तीसरी खेप 19 फरवरी को तीसरे ग्रुप में नौ लोग थे। येबा याकूब, नासिर ढकला, अनवर थोबा, इरफान चौगले, शाहनवाज, अब्दुल अख्तर, मोहम्मद रफ़ीक, गुल मोहम्मद खान, बशीर खान, ये लोग थे जो पहुँचते हैं। पाकिस्तान जाने के बाद ये 19 के 19 लड़के वहाँ ट्रेनिंग लेते हैं और फिर 4 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे को ट्रेनिंग लेने के बाद दुबई पहुँचते हैं और फिर दुबई से 4 मार्च को मुंबई पहुँचते हैं। इसके बाद इन सब का अब टारगेट ये था कि ट्रेनिंग तो हो गई, अब तुम इलाके की रेकी करो। तो इन सब के हिस्से में था कि मुंबई की कौन कौन सी जगह पे है जहाँ धमाके करने हैं। तो ये काम इनको दिया गया, चूँकि बॉम्ब इन्हें ही रखना था तो इन्होंने सारे इलाके की रेकी की और उस हिसाब से इन्होंने जगह चुनी। लेकिन चार मार्च को आने के बाद ये रेकी कर रहे थे, अगले चार दिन तक तो सब कुछ ठीक चल रहा था। आठ मार्च को अचानक, मैंने एक नाम आपको अभी सुनाया जो तीसरे खेप में गया था, गुल मोहम्मद, tigermeman के नौ उन्नीस लड़कों में से जो चुना गया था एक। ट्रेनिंग लेने के बाद, लौटने के बाद और रेकी करने के दौरान आठ मार्च को, यानी पाकिस्तान से आने के चौथे ही दिन, गुल मोहम्मद का की सोच अचानक बदल जाती है और वो अपने आप को इस मुहिम से अलग कर लेता है और वो अपने एक साथी को बता देता है कि मैं ये सब काम नहीं करूँगा। अब गुल मोहम्मद की ये बात उस साथी को जब पता चलती है तो ये बात tigermeman तक पहुँचा, पहुँच जाती है। tigermeman को लगता है कि अगर ये पीछे हट गया इस मिशन से तो ये किसी को भी बता सकता है और इससे ये मिशन भी नाकाम होगा और उसके अलावा सारे पकड़े जाएँगे, सारे राज खुल जाएँगे। तो अपने आदमियों से कहता है कि गुल मोहम्मद को मार दो। उसके आदमी गुल मोहम्मद को मारने के लिए निकलते हैं, लेकिन गुल मोहम्मद तक ये खबर पहुँच जाती है और गुल मोहम्मद अंडरग्राउंड हो जाता है, वो भाग जाता है। उसे लोग ढूंढ रहे हैं tigermeman के लोग, लेकिन वो आता नहीं है। यह आठ मार्च की बात है। किसी तरह छुपता छुपाता उसे ये भी लगता है कि ज़्यादा दिन तक छुप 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 नहीं पाएँगे, पकड़े जाएँगे, मारे जाएँगे। बहुत कोशिश करके नौ मार्च उन्नीस सौ तिरानवे को गुल मोहम्मद खुद पुलिस के सामने पहुँचता और सरेंडर कर देता है। और सरेंडर करने के बाद बाकायदा जिस पुलिस के पास था उनको वो पूरी चीज़ बताता है कि वो पाकिस्तान में गया था, ट्रेनिंग लेकर आया है, tigermeman का नाम बताता है, ये भी बताता है कि यहाँ पे मुंबई में बहुत बड़ा सीरियल ब्लास्ट होने वाला है और मुंबई स्टॉक एक्सचेंज और शिवसेना भवन समेत कई जगहों का नाम भी बता देता है, क्योंकि तीन चार दिन रैकी हो गई थी, उस रैकी में कुछ चीज़ें फाइनल हो गई थी। तो स्पेसिफिक वो बताता है कि ये स्टॉक एक्सचेंज भी निशाने पर है, एयर इंडिया बिल्डिंग भी निशाने पर है, शिवसेना भवन भी निशाने पर है। और ये सब मकसद ये भी था शिवसेना भवन को निशाना बनाना कि इससे एक तो धमाका और इसके बाद फिर और माहौल ख़राब हो और फिर हिंदू मुस्लिम आपस में लड़ें तो ज़्यादा नुकसान हो। लेकिन ये सारी चीज़ें वो बताता है खुलकर, पुलिस यकीन नहीं करती।
अब इसमें कई बात में हम लोगों ने ये चीज़ कंफर्म की थी कि एक गुल मोहम्मद ने पुलिस को 9 मार्च को बताया था सरेंडर करके, तो अगर पुलिस उस दिन मान लेती और इस चीज़ पे पूरी फोर्स लग जाती तो शायद 12 मार्च तीन दिन के बाद ये चीज़ें ना होती। तो उसमें पुलिस की एक ही दलील थी, हालांकि उसको आप कमज़ोर दलील कहें या ताकतवर दलील कहें मुझे नहीं मालूम। उनका ये कहना था कि हाँ उसने ये सब कुछ तो बताया लेकिन डेट नहीं मालूम था। अच्छा, ये फैक्ट है कि जब 9 मार्च को इसने सरेंडर किया और 8 मार्च तक रेकी हुई, तब तक tigermeman ने डेट नहीं बताया था कि डेट क्या होगा। अगर डेट शायद पुलिस को पता होता कि 12 मार्च को है, तब तो जाहिर सी बात है कि पुलिस अलर्ट पे होती है, पकड़ लेती। लेकिन यहाँ यह भी है कि अगर डेट नहीं भी मालूम था तो भी पुलिस उसकी इन्फॉर्मेशन पे बाकी इन्वेस्टिगेशन कर सकती थी और उन तक जिनके साथ ये खुद गया था, जो 19 लड़के थे, उन्हीं को उठा लेती तो ये मिशन फेल हो सकता था, रुक सकता था। लेकिन पुलिस से गलती ये हुई मुंबई पुलिस से कि उन्होंने गुल मोहम्मद की बातों को बहुत सीरियसली नहीं लिया और उन्होंने इस पर कोई कदम नहीं उठाया। अब इधर दूसरी तरफ जैसे ही इसके सरेंडर की खबर बाहर आ गई, tigermeman तक पहुंची, अब पूरी टीम घबरा गई कि ये तो सरेंडर कर दिया, इसने सब कुछ पुलिस को बता दिया होगा, तो अब क्या किया जाए, मिशन को पोस्टपोन कर दिया जाए, ख़त्म कर दिया जाए। और तब पहली बार पता चला कि एक्चुअली जो tigermeman है, ये जो 12 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे को ब्लास्ट हुआ मुंबई में, ये 12 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे उसने ये चुना नहीं था, ये उसकी तारीख ही नहीं थी। उसको ये करना था अप्रैल में, अगले महीने, मार्च में नहीं बल्कि अप्रैल 1993 में शिवाजी की जयंती के मौके पर। असली प्लानिंग ये थी कि शिवाजी की जयंती के मौके पर चूँकि भीड़ होगी, बहुत सारी रैलियां निकलेंगी, बाकी चीज़ें होंगी, तो वहाँ पे अगर इस तरीके से आर डी एक्स और सारे प्लान की जाए तो तबाही ज़्यादा होगी। तो उसका जो मेन था, जो उसने छुपा कर रखा था, अभी तक अपनी टीम से भी शेयर नहीं किया था, वो ये था कि शिवाजी जयंती पर अप्रैल में ये धमाका करना है। लेकिन जैसे ही पता चला कि गुल मोहम्मद पकड़ा गया तो उसे लगा कि अब ये टाइम बहुत है और इस टाइम तक रोकना इस मिशन को, तो शायद इसमें फिर पुलिस दबिश भी डाल सकती है, कभी पकड़ भी सकती है। तो उसने अचानक प्लान किया और कहा कि नहीं, ये 9 मार्च को सरेंडर करता है और 10 मार्च को डिसाइड हो जाता है कि जो मुंबई में ब्लास्ट होगा वो 12 मार्च को होगा, अगले 48 घंटे में। <coughs> और इसी के बाद 12 मार्च का डेट फिक्स हो जाता है, अप्रैल से पहले ही। सारे लड़कों को जिसको ट्रेनिंग दी गई थी उसके बाद ये अचानक बुलाता है, सबको बताता है और 12 मार्च के लिए एक एम्बेसडर कार, <coughs> दो मारुति वैन, तीन मारुति 800 कार, एक कमांडर जीप, एक मोटरसाइकिल और चार स्कूटर tigermeman के घर पे लाया जाता है। इन सब में आरडीएक्स और ये सारी चीज़ें रखी जाती हैं।
और 12 मार्च की सुबह सबसे पहले मेमन फैमिली अपने घर से निकलकर एयरपोर्ट पहुंच जाती है। लेकिन जाने से पहले जो टाइमर, ये सारे बॉम्ब टाइमर थे, टाइम के हिसाब से इसमें इनकी टाइम फिक्स की गई थी। और ये जो टाइम फिक्स किया था, खुद tigermeman ने जो टाइम बताया था हर एक का, पहला था एक बजकर अट्ठाईस मिनट और आखिरी तीन बजकर चालीस मिनट। ये टाइम tigermeman को पता था दुबई के लिए प्लेन पकड़ने से पहले ही। तो 12 मार्च की सुबह करीब छः या छः या सात बजे की फ़्लाइट थी tigermeman की। छः सात बजे अपने पूरे फैमिली के साथ उड़ जाता है और एक बज के अट्ठाईस मिनट का पहला टाइम फिक्स करता है और तीन बज के चालीस मिनट का बारहवां और आखिरी, और ये निकल जाता है। कहते हैं कि जब इस पूरे ब्लास्ट को बाद में Dawood_Ibrahim ने वहाँ दुबई में बैठ के खबर और ये सुनी, तो पहले तो Dawood_Ibrahim की भी हवा ख़राब हो गई थी कि उसे लगा कि tigermeman ने शायद कुछ बीच में चीज़ें नहीं बताई कि इतना बड़ा धमाका होगा, इतनी बड़ी तबाही होगी। तो वो यहाँ पे एक चीज़ इन दोनों के बीच में आई कि शायद वो भरोसे वाली कि तुमने ऐसा नहीं बताया था पर यहाँ ऐसा हो गया। और इसी की बात कहते हैं कि इस तबाही के बाद Dawood_Ibrahim ने पहली बार उस वक्त ये ये खबर भी आई थी कि इतना घबरा गया था कि उसने एक बड़े नेता के साथ फ़ोन पे बात की और अपने आप को सरेंडर करने के लिए तैयार हो गया था। बट उसकी दो शर्तें थी, एक कि इस ब्लास्ट के साथ उसका नाम न जोड़ा जाए और उसके खिलाफ जो बाकी सारे केस हैं वो बंद कर दिए जाएं और पुलिस की वो हिफाजत में रहेगा। लेकिन सरकार जाहिर सी बात है कि ऐसी शर्तें नहीं मानती, तो इसलिए वो शर्त नहीं मानी गई। और उसके बाद से फिर दाऊद दुबई भी उसके लिए लगा ख़तरा है तो वो गायब हो गया। और आज करीब 26 साल हो गए दाऊद का हमें आज भी इंतज़ार है। बाद में खैर इस पूरे मामले में जितने भी लोग थे सब पकड़े गए। पुलिस ने फिर 30 जून उन्नीस सौ पंचानवे को टाडा कोर्ट में इस केस का ट्रायल शुरू किया। बाद में मामला सीबीआई को दे दिया गया था। सीबीआई ने करीब 16,000 पन्नों की चार्जशीट दाखिल की। इसमें tigermeman और Dawood_Ibrahim ये लोग मुख्य आरोपी बनाए गए। इनके अलावा कुल 124 लोगों को इसमें आरोपी बनाया गया। इनमें से आज भी करीब 35 अभी भी फरार हैं, जिनमें Dawood_Ibrahim भी है, tigermeman भी है। जबकि सात लोग गैंगवार या एनकाउंटर में मारे गए।
लंबी सुनवाई के बाद 2007 में अदालत ने पहली बार अपना फैसला सुनाया था, जिसमें बारह आरोपियों को सजाए मौत मिली थी। हालाँकि बाद में फिर कोर्ट में, ऊपरी कोर्ट ने उनको उम्र कैद में बदल दिया। एक yakubmeman सिर्फ़ बचा जिसे फांसी हुई। Dawood_Ibrahim, tigermeman, अनीस इब्राहिम, तौफीक जलियावाला और javedchikna, ये सब कानून की पहुँच से दूर हैं। आज भी इनका इंतज़ार है कि ये पकड़े जाएँ और तब इनके ख़िलाफ़ मुकदमा चले। तो ये थी पूरी कहानी 93 ब्लास्ट की।